नमस्कार, मैं शाहीन और आप देख रहे हैं India leading educational web channel Shavsi Media. Delhi के स्कूलों में रिमोट लर्निंग योजना की शुरुआत की जाएगी। किंडरगार्टन से लेकर कक्षा 12 तक के छात्रों के लिए remote learning plan की शुरुआत हो रही है। रिमोट लर्निंग योजना को लॉन्च करते हुए मनीष सिसोदिया ने कहा कि स्कूल बंद हैं, लेकिन सीखना जारी रहना चाहिए। दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने इसकी घोषणा की है। पूर्व में की गई घोषणा के अनुसार 31 जुलाई 2020 तक सभी स्कूल बंद रहेंगे। इस स्थिति में राजधानी के सभी सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों के छात्रों की पढ़ाई का नुकसान कम करने के लिए यह योजना तैयार की गई है। किंडरगार्टन से लेकर बारहवीं तक की कक्षाओं को तीन भागों में बांटा गया है। इन तीनों भागों के लिए अलग अलग रणनीतियां तैयार की गई हैं, जिन्हें डिजिटल डिवाइस, शिक्षक, पेरेंट्स और स्कूल मैनेजमेंट के सहयोग से पूरा किया जाएगा। केजी से कक्षा आठ तक के लिए सिलेबस के आधार पर कंटेंट्स और प्रश्न वाले डेली वर्कशीट्स छात्रों को शिक्षक द्वारा व्हाट्सएप के माध्यम से भेजे जाएंगे। ये वर्कशीट इस तरह के होंगे जिससे स्टूडेंट्स के बीच रीडिंग, राइटिंग, अंडरस्टैंडिंग और हैप्पीनेस को प्रमोट किया जा सके। जबकि कक्षा नौ और दस के लिए विषयों से संबंधित वर्कशीट्स और कंटेंट्स छात्रों को भेजे जाएंगे ताकि छात्र अपने कोर्स सब्जेक्ट्स की बेसिक अंडरस्टैंडिंग प्राप्त कर सकें। वहीं कक्षा 11 और 12 के लिए सबसे अधिक नामांकन वाले शीर्ष 12 विषयों के लिए प्रत्येक दिन दो घंटे के लिए ऑनलाइन क्लास लिए जाएंगे, जिसमें सबसे बेसिक टॉपिक्स पढ़ाए जाने से शुरुआत होगी। एक ऑनलाइन क्लास लगभग 45 मिनट की होगी। एक दिन में दो क्लास से ज़्यादा नहीं लिए जाएंगे। आपको बता दें कि ग्यारहवीं की क्लासेस दसवीं का परिणाम जारी होने और ग्यारहवीं में री एडमिशन के बाद ही आयोजित होगी। सभी स्कूलों के प्रधानों को यह सुनिश्चित करने के लिए निर्देश दिया गया है कि हर क्लास टीचर के पास छात्रों का अपडेटेड व्हाट्सएप ग्रुप हो। शिक्षकों को उन पेरेंट्स की भी सूची तैयार करनी है जिनके पास व्हाट्सएप की सुविधा नहीं है। आपको बता दें कि जिन पेरेंट्स के पास व्हाट्सएप की सुविधा नहीं है, उनसे क्लास टीचर द्वारा फ़ोन कॉल के माध्यम से संपर्क किया जाएगा। उन्हें स्कूल में जाकर एक बार में एक सप्ताह का लर्निंग कंटेंट प्राप्त करना होगा। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए केवल पेरेंट्स को ही स्कूल में बुलाया जाएगा। इसी तरीके से अपना वर्कशीट पूरा कर छात्र उसे अपने पेरेंट्स के माध्यम से स्कूल में भेजेंगे। आज के लिए इतना ही। शिक्षा से जुड़ी और खबरों को सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Shavsi Media. Video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। हम मिलेंगे आपसे कल इसी समय एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।